नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Samsung A10s या फिर किसी भी सैमसंग मोबाइल पर यदि आपका कैमरा काम नहीं करते, आपका कैमरा काम करना बंद कर दिया है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पे मैं आपको कंप्लीट सॉल्यूशन करके बताऊंगा, ठीक है। यदि आप जानना चाहते हैं दोस्तों आपका जो यहाँ पर कैमरा है वो क्यों काम करना बंद कर दिया है और यदि आप इसको फिक्स करना चाहते हैं तो भी आप कैसे कर सकते हैं, ठीक है। यदि आपको यह सब सॉल्यूशन करना है तो आप इस वीडियो को जो है शुरू से लेके अंत तक देख लीजिए ताकि दोस्तों आपका प्रॉब्लम यहीं पर फिक्स हो जाए, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, bell icon को क्लिक कीजिए। और दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आइए हम वीडियो को बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, यदि आपका कैमरा काम नहीं करते आप दो आप यहाँ पर दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखिए, ठीक है। मोबाइल को आप रिस्टार्ट करके देखिए तो मोबाइल रिस्टार्ट से भी दोस्तों काफ़ी सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाता है। लेकिन दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि हमारा जो कैमरा है वो ओपन होता है, ठीक है, वो ओपन होते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपका जो प्रॉब्लम रहता है वो आप यहाँ पर शटर नहीं कर पाते, ठीक है, यानी कि आप पिक्चर क्लिक नहीं कर पाते। यदि आपको ऐसा प्रॉब्लम है तो आप कैमरा को ओपन कीजिए, उसके बाद दोस्तों आप जाइए यहाँ पर जो कि आपका सेटिंग है, ठीक है, सेटिंग पे आपके जाइए, आप जाइए, उसके बाद दोस्तों नीचे आप आ जाइए, ठीक है, नीचे आपको मिलेगा रीसेट सेटिंग। तो आपको क्या करना है, आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके पूरा यहाँ पर दोस्तों रीसेट कर देना है, ठीक है, आपका कैमरा का जो ऑप्शन है उसको रीसेट कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों कैमरा सेटिंग रीसेट हो जाएगा और आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दोस्तों आपने रीसेट कर दिया है। लेकिन दोस्तों यदि आपका कैमरा ऑन ही नहीं हो रहा है और ऑन नहीं हो पा रहा है और यहाँ पे दोस्तों चालू नहीं हो पा रहा है, ठीक है, आप यहाँ पे कैमरा को यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको जाना है सेटिंग पर। सेटिंग पर जाके दोस्तों आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाइए एप्लीकेशंस पे, ठीक है। एप्लीकेशंस पे आके दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा कैमरा का ऑप्शन। कैमरा पे जाइए, कैमरा पे जाके फोर्स स्टॉप कर दीजिए। फोर्स स्टॉप वगैरह करने के बाद स्टोरेज में जाइए और यहाँ पर इसको क्लियर डाटा कर दीजिएगा, ठीक है, क्लियर डाटा कर दीजिए। उसके बाद बैक कीजिए, परमिशंस को अलाउ कीजिए और साथ ही साथ मोबाइल को रिस्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन करने के बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो आप ये सॉल्यूशन दोस्तों करके देखिए, आपका प्रॉब्लम जरूर फिक्स हो जाएगा। और दोस्तों यदि फिक्स नहीं होते आपका प्रॉब्लम तो आप आके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों कैमरा को दोस्तों यहाँ पर इंप्रूवमेंट देने के लिए कभी-कभी सॉफ्टवेयर पे अपडेट आ जाते हैं आपके कैमरा के रिगार्डिंग पर, ठीक है। तो उसमें दोस्तों आप जाके अपडेट नहीं करेगा तो आपको प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो आपको सिंपली जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना है। सॉफ्टवेयर वगैरह अपडेट करने के बाद दोस्तों आप चेक कीजिए, आपका जो कैमरा का प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये सॉल्यूशन आपको करना है। यहाँ पर जितनी भी मैंने आपको सॉल्यूशन बताया है कैमरा के प्रॉब्लम पे, तो यहाँ पर दोस्तों आप उसको ट्राई कर लीजिए। ट्राई करने के बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको जो है वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.